प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आपको दूँगा कि एफ्जेट वर्जन 3.0 बीएश तो मैं फर्स्ट में इस बाइक के बारे में कुछ इसका स्पेसिफिकेशन मैं आपको बता देता हूं इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर यामा ने क्या चेंजिस किया हैं बीएश फोर में और बीएश 6 में यहां पर आपको मिल जाते हैं 149 सीजी के एर कुल फोर स्टॉक इंजन जो की टूवल्व के साथ आता है और यहां पर सिंगल से लेंडर इंजन आपको देखने के लिए मिलता है और यहां पर आपको मिल जाते हैं बीएश 6 में 12.4 PS पावर यह प्रोडियूस करता है और यह सेवेंटी टू हंड़ेड फिप्टी आर्पीम यह प्रोडियूस करता है और इसका अगर मैक्स टॉर्क का अगर बात किया जाए तो यहां पर 13. 16.6 Nm टॉर्क यह प्रोडियूस करता है 5500 rpm के साथ और यहां पर फ्रंट डिस आपको मिल जाते हैं 282 mm के साथ और रियर डिस आपको मिल जाते है 220 mm डिस के साथ और यहां पर सिंगल चैनल ABS आपको देखने के लिए मिलता है और इसमें यहां ने फ्यूल कैपेसिटी थोड़ जाता है तो यह बाइक आपको five manual transmission के साथ आपको देखने के लिए मिलता है five gears के साथ आपको देखने के लिए मिल जाता है और यहां पर अगर मैं बात करूं इलेक्ट्रोनिक कंसोल मीटर की तो यार सेम पहले वाला जैसा था वैसा ही है और इसमें आपको फिलाल कोई भी चेंजेस देखने के लिए नहीं मिलेगा यहां पर मैं बता दूँ कि इसमें जो चेंजेस किये गया है वो टॉर्क और इसके बीच पी यह दोनों यहां पर यह यहां पर इस बाइक में आपको पहले देखने के लिए मिलती थी 12.8 अनम टॉर्क यह प्रोड्यूस करता था शिक्स आउजन डाट पीम पे तो यहां पर डेफिनेटली यामा ने सुब यह सिक्स में यह कम किया है मैक्स पावर और मैक्स टॉर्क इसमें कम किया गया और यहा तो अगर आपके पास पहले से अगर भी एस फोड मॉडल है तो मैं आपको रेकमेंड नहीं करूंगा कि आप इसमें अपग्रेड करें क्योंकि यह इसमें पावर भी थोड़ा सख कम है क्योंकि डेफिनेटली यह माइलेज जादा देगा और यहां पर टैंक कैपिसीटी भी थोड़ी सी इंप्रूव की गई है क्योंकि वाले वाली बाइक 12.8 लीटर फ्यूल टैंक कैपिसीटी के साथ आती तो फिलहाल कुछ यह चेंजेश किये गया थे यामहा की तरफ से तो आई होप यह वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो अगर आप इस बाइक के नेक्स्ट इन्फर्मेटिव वीडियो में तब तक के लिए बबाय, सेफ राइड, सेफ लाइफ